अगर आप सिल्वर में शौट टम के लिए ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहाँ पर बाइंग करना चाहिए कहाँ पर सेलिंग करना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे नमस्कार दोस्तों मैं आनिल आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल टेकनिकल ट्रेडिंग में बहुत स्वागत करता हूँ आज तारीख है 25 अगस्त 2023 टाइम हो रहा है रात के 12 बचके 41 मिनट और आज दिन है फ्राइडे फ्रेंज हमने लास्ट वीडियो में बात की थी सिल्वर की जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पर ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी फ्रेंज आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो फ्रेंज वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे फरेंज इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अकसर रिस्पेक्ट करता है तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखे ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिन में हेल्प हो सके फ्रेंज आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखे क्योंकि आधाधूरा ज्यान बहुत आनिकारक हो सकता है आज बात करेंगे सिल्व की जिसका कॉंट्रेक्ट है कर्ट ट्रेडिन प्राइस का सिल्व जिसका कर्ट प्राइस अभी चल रहा है लगभग 73,560 रुपे के आस-पास और इसका लेटस्ट हाई पोस्ट हुआ है 78,800 रुपीज और इसका लेटस्ट लोग पोस्ट हुआ है 67,650 रुपीज फंडामेंटल व्यू की बात की जाये तो घर्ती बढ़ती हुई ब्याजदरे और चायना की और से दिमांड और सप्लाए जियो पॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चड़ाव और न्यूस इन सारी बातों का असर सिल्व के उपर देखने को मिल सकता है इंपोटेंट सपोर्ट की बात की जाये तो सपोर्ट यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस उपर की तरफ जा सकता है पहला सपोर्ट 73,253 रुपीज दूसरा सपोर्ट 72,303 रुपीज और तीसरा सपोर्ट 71,191 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़के निचे की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेन्स का काम करेंगे Important रेजिस्टेन्स की बात की जाये तो रेजिस्टेन्स यानि ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस निचे की तरफ आ सकता है पहला रेजिस्टेन्स 74,278 रुपीज दूसरा रेजिस्टेंस 75,296 रुपीज और तीसरा रेजिस्टेंस 76,544 रुपे के आसपास दिखाई दे रहा है अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के उपर की तरफ ब्रेक आउट देता है और सस्टेन रहता है तो बजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है इस बात का ध्यान जरूर रखे अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे Very long term यानि मन्थली चार्ट पे train की बात की जाए तो Train positive दिखाए दे रहा है Long term यानि weekly चार्ट पे train की बात की जाए तो Train positive दिखाए दे रहा है शॉर्ट टम यानि डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाए दे रहा है तो करना क्या चाहिए आईए देखते हैं इससे पहले फ्रेंड आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक 14 सा लाइक भी जरूर कर लेना फ्रेंड जो बाइ करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी बाइ और इस की स्क्राटजी अपनाए अगर आप बाइंड करना चाहते हैं तो बाइंड लेवल जो है कर्ट प्राइस 73,568 रूपीज से 315 रूपे निचे यानी 73,213 रूपे के आसपास बाइंड करें तारगेट रहेगा 74,278 रूपीज अगर यह तारगेट अचीव होता है तो सेकेंड टारगेट रहेगा 75,296 रूपे और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा 73,070 रूपे और फ्रेंड स्टॉप लॉस जरूर लगाए बिना स्टॉप लॉस की ट्रेड करना बहुत हानिकारक हो सकता है अगर आपने टॉप लेवल पे आपकी टोटल क्वांटिटी में से 30 प्रतिशत क्वांटिटी 73,253 रूपीज के आसपास एवरेज करे अगर बजार इससे भी निचे चला जाता है तो आप 72,303 रूपीज के आसपास 30 प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करे फ्रेंज अवरेजिन करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और लॉंग टम यानि वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाये तो ट्रेंड पोजिटिव दिखाए दे रहा है इस बात का भी ध्यान जरूर रखे जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी ट्रेंडिंग अवोइड की स्ट्रेटेजी अपनाए फिलहाल बाजार अभी पोजिटिव दिखाए दे रहा है कर्ट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवार्ड रेशियो देखे तो रिस्क 710 रुपीज का दिख रहा है और रिवार्ड 315 के हिसाब से रिस्क रिवार्ड रेशियो दिखाई दे रहा है अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं को सेलिंग लेवल जो है कर्ट प्राइस 73,568 रुपीज से 710 रुपे उपर यानी 74,278 रुपीज के आसपास सेलिंग करे तारगेट रहेगा 73,253 रुपीज अगर यह तारगेट अचीव होता है तो सेकेंड तारगेट रहेगा 72,303 रुपे और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा 74,464 रुपे और फ्रेंज स्टॉप लॉस जरूर लगाए बिना स्टॉप लॉस की ट्रेड करना बहुत हानिकारक हो सकता है अगर आपने लोर लेवल पे और रैडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से 30 प्रतिशत क्वांटिटी 74,278 रुपीज के आसपास एवरेज करे अगर बजार इससे भी उपर चला जाता है तो आप 75,296 रुपीज के आसपास 30 प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करे जैसे की हमने पहले भी बताया अबर एजिन करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है और लॉंग टम यानि वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पोजिटिव दिखाए दे रहा है इस बात का भी ध्यान जरूर रखे अभी के लिए ओवर और ट्रेंड पॉजिटिव रहेगा बाय ओन डिप्स करके चले लेकिन स्ट्रीक स्टॉप लॉस के साथ आने वाले दिनों में 74,278 रूपीज और 75,296 रूपीज के टार्गेट देखने को मिलेंगे अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंसियल एक्सपर्ट की राय जरूर ले ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस फाइनेंसियल मार्किट में सही और गलत की समझदारी जरूर रखे और आपके profit and loss की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना money management और risk reward ratio अच्छे से maintain करे अपनी ट्रेडिंग में back testing या paper ट्रेडिंग जरूर करे उसके बाद ही ट्रेडिंग करे अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो comment box में जरूर लिखे और आपने अभी तक इस channel को subscribe नहीं किया है तो subscribe और like जरूर करे साथ में घंटी के bell icon को all पे set करना न भूले ताकि आने वाली वीडियो की latest update आपको लगातार मिलती रहे धन्यवाद